नमस्कार, मैं हूं आपकी खबरों वाली दोस्त वेरोनिका और आप देख रहे हैं upnews 9। दोस्तों, यूपी के साथ देश के कई हिस्सों में इन दिनों गर्मी से लोगों का बुरा हाल है। राजधानी दिल्ली के साथ साथ उत्तर भारत के कई शहरों में गर्मी से राहत दिलाने में पंखे, कूलर, यहां तक कि एसी भी फेल हैं। आपको बता दूं, आज मैं कार से मेडिकल कॉलेज तक गई थी। काम खत्म होने के बाद जब मैं वापस आके अपनी कार में बैठी तो मेडिकल कॉलेज से ऑफिस तक आने में मेरी हालत ख़राब हो गई। मतलब इतनी ज़्यादा कि पूछिए मत। कार में एसी तो चल रहा था, मगर एसी चल रहा है ये पता ही नहीं चल रहा था। और जब एसी की कूलिंग ज़रा सी महसूस होना शुरू हुई तब तक मैं ऑफिस पहुंच गई। गर्मी का ये हाल तब है जब इन दिनों तापमान 40 से 44 डिग्री तक है। ऐसे में सोचिए कि क्या स्थिति होगी जब पारा 48 या 50 के पास चला जाएगा। देश में लू के थपेड़े 30 गुना ज़्यादा होंगे, क्योंकि जिस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन हो रहा है, वातावरण में ये बढ़ता जा रहा है, उससे तो यही होना है। मौसम वैज्ञानिकों द्वारा आशंका जताई जा रही है कि आने वाले सालों में राजधानी दिल्ली समेत कई शहरों का औसतन तापमान आज की तुलना में 7 से 8 डिग्री और बढ़ जाएगा। मतलब पारा चौवन पचपन डिग्री तक जा सकता है। वर्ल्ड वेदर एट्रीब्यूशन ग्रुप के प्रमुख जलवायु वैज्ञानिकों की अंतर्राष्ट्रीय टीम द्वारा रैपिड एट्रीब्यूशन एनालिसिस के अनुसार दुनिया भर के Heat Wave हॉट स्पॉट्स में हम भी शामिल होने वाले हैं। हाई वल्नरेबल मौसम के असर को हमारे इलाके में और बढ़ा दिया है। अप्रैल के दौरान दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया में कुछ हिस्सों में तीखी गर्मी की लहर का सामना किया गया। आपको बता दूं कि लाओस में 42 डिग्री सेल्सियस और थाईलैंड में 45 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान पहुंच गया। वैज्ञानिकों की इस रिपोर्ट में काफी चौंकाने वाली जानकारी भी सामने आई है। रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले कुछ सालों में हीट वेव्स यानी लू के थपेड़े 30 गुना अधिक होंगे। वो दिन दूर नहीं जब भारत, बांग्लादेश, थाईलैंड जैसे देशों में तापमान 55 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच सकता है। इस रिपोर्ट में 41 डिग्री सेल्सियस तापमान को खतरनाक श्रेणी में रखा गया है, जबकि 55 डिग्री सेल्सियस तापमान को अत्यंत घातक श्रेणी में बताया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक अभी दुनिया भर में लू के थपेड़े से होने वाली मौतों का कोई सटीक आंकड़ा हमारे पास नहीं, क्योंकि Heat Wave से होने वाली मौतें काफ़ी दिनों बाद दर्ज की जाती हैं। Heat Wave और जलवायु परिवर्तन को लेकर जो नीतियां बन रही हैं, इसमें Heat Wave पर विशेष जोर नहीं दिया जा रहा। रिपोर्ट्स के अनुसार Heat Wave से आम जनजीवन और रोजगार का भी संकट खड़ा हो सकता है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक गर्मी से बचने के लिए खुद को हाइड्रेटेड रखिए, साथ ही अपने परिवार को भी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियोस लगती कैसी हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।